Music बनाना चाहते हो बट SCALES के बारे में नहीं पता तो फिर कैसे बनाओगे भाई? हम्म डोंट वरी भाई to the rescue. What's up guys, welcome back to the channel. मेरा नाम है हैरी। लास्ट वीक मैंने वीडियो डाला जो कि था हुस्न गाने का डीकंस्ट्रक्शन। गाना प्रोड्यूस किया मैंने और गाया था मेरे भाई, मेरे दोस्त वरिंदर गिल ने। आप लोगों ने वीडियो देखा, बहुत ज़्यादा पसंद किया और काफ़ी लोगों ने मुझे इनफैक्ट मैसेजेस भेजे और ये भी कहा कि पाजी नेक्स्ट वीडियो बनाओ CHORDS पे और SCALES पे कि किस तरह से हम SCALES आइडेंटिफाई कर सकते हैं और किस तरह से हम CHORDS बना सकते हैं और गाने में डाल सकते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना आज की वीडियो हम इसी बारे में बनाएं, SCALES एंड CHORDS। अब हम बात कर रहे हैं CHORDS की और SCALES की, तो इनको बजाने के लिए हमें चाहिए होगा एक मिडी कीबोर्ड। अगर आप लेने जा रहे हो मार्केट में मिडी कीबोर्ड और आपका बजट कम है, मैं रेकमेंड करूंगा ऐसा एक पोर्टेबल कीबोर्ड। ये है अकाई की तरफ से एल पी के ट्वेंटी फाइव। कुछ ज़्यादा महंगा नहीं है, आई थिंक तीन हज़ार पैंतीस सौ रुपये के आसपास आपको ये मिल जाएगा। It's a very good portable keyboard. अगर आप ट्रैवल कर रहे हो, अगर आपका स्टूडियो नहीं है, आपके पास सिर्फ लैपटॉप है, उसके साथ आप इसको पेयर अप करके एक बढ़िया सेटअप बना सकते हो। मैं ये कीबोर्ड यूज़ कर रहा हूँ, मोस्टली मेरे लैपटॉप बैग में रहता है और मैं कहीं अगर जा रहा हूँ या ट्रैवल कर रहा हूँ तो मैं इसको साथ ले जाता हूँ और बस वहीं शुरू हो जाता हूँ। गाड़ी में, पार्क में, कहीं भी, इवन बाथरूम में भी मैंने गाने कंपोज किए हैं इस पर। एनीवेज, वीडियो शुरू करते हैं। सो बात करेंगे सबसे पहले हम SCALES की कि कौन-कौन से SCALES होते हैं music में। मैं मेनली दो SCALES के ऊपर फोकस करूंगा, एक है मेजर और एक है माइनर। और भी SCALES होते हैं, इनकी आगे एडवांस्ड वर्जन्स हैं, पर हम उसमें नहीं जाएंगे, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, आपको उनकी अभी ज़रूरत भी नहीं है। मैं भी पर्सनली इन दो SCALES में music कंपोज कर लेता हूँ और मेरा काम हो जाता है। चलो फिर सेशन पे चलते हैं। Okay, so welcome to this session. अब जैसे मैंने आपको बताया कि हमारे दो SCALES हैं जिनके बारे में हम आज बात करेंगे, एक है मेजर और दूसरा है माइनर। अगर आप ये दो SCALES को अगर आप समझ लेते हो अच्छी तरह से तो आप music बनाने के लिए एकदम से रेडी हो। अब ये जो स्केल है हमारा music का, चाहे हो मेजर चाहे हो माइनर, इसमें सिर्फ सात सुर होंगे, यानी कि सेवन नोट्स। ये जो सात सुर हैं इनको हम कैसे पहचानेंगे, कैसे आइडेंटिफाई करते हैं? वेस्टर्न music में इनको एक अल्फ़ाबेट, एक लेटर दिया गया है, starting from C. So C D E F G फिर ए बी। तो ये जो सात हमारे लेटर्स हैं इनसे हम बेसिकली अपने सात नोट्स को या सात सुरों को आइडेंटिफाई करते हैं। अब कई लोगों को दिक्कत आ सकती है इन अल्फ़ाबेट्स को याद करने में, सो मैं सजेस्ट करूंगा एक ऐसा कीबोर्ड या एक ऐसा मिडी कीबोर्ड जिसमें कि वो अल्फ़ाबेट्स ऊपर लिखे हों और आपको याद करने की ज़रूरत ना हो। ये कीबोर्ड है एम ऑडियो का की स्टूडियो, बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है। मेरा सबसे पहला कीबोर्ड ये था, कोई ज़्यादा महंगा भी नहीं है, बहुत ही ज़्यादा कन्वीनियंट है यूज़ करने में। आप ये कीबोर्ड ले सकते हो क्योंकि इसके ऊपर अल्फ़ाबेट्स लिखे हुए हैं, हर की के ऊपर वो लेटर जो, जो अल्फ़ाबेट मैंने आपको बताया C D E F G A B, हर की के ऊपर वो अल्फ़ाबेट लिखा हुआ है, सो आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। एक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मैं और देना चाहूँगा, जो वेस्टर्न music है उसमें जो major scale होता है वो यूज़ किया जाता है हैप्पी सॉन्ग्स के लिए या गुड वाइब वाले सॉन्ग्स के लिए, और जो minor scale है वो यूज़ किया जाता है सैड, इमोशनल उस तरह के गानों के लिए। बट हमारे पंजाबी म्यूजिक में मोस्टली जो गाने हैं वो माइनर स्केल में बन रहे हैं। अब इन SCALES को बेटर समझने के लिए और देखने के लिए मैं आपको सीधा अपने कीबोर्ड के पास ले जाता हूँ। मैं नहीं दिखूंगा आपको, बट मेरा कीबोर्ड दिखेगा। So let's go. Okay, so अब हम आ चुके हैं अपने कीबोर्ड पर और मैं आपको बताऊंगा जो हमारे SCALES हैं मेजर और माइनर वो किस तरह से हम आइडेंटिफाई करेंगे। तो सबसे पहले हमारा है यहाँ पे ऑक्टेव। अब ऑक्टेव किसे कहा जाता है? ऑक्टेव कहा जाता है वो सात सुरों को, जो यहाँ पे सात नोट्स आपको दिख रहे हैं वो मिलके एक ऑक्टेव बनाते हैं। उसके बाद आता है नेक्स्ट ऑक्टेव, यानी कि अगले सात सुर। तो ये सात सुरों को आपने ध्यान में रखना है क्योंकि इन सात सुरों में ही सारा म्यूजिक बनेगा। स्टार्ट करते हैं पहली की से, जो कि है हमारी सी। जैसे मैंने आपको बताया वो अल्फ़ाबेट्स हैं, तो C D E F G A B. तो ये हो गई हमारी सेवन कीज़ जो कि हमारा एक ऑक्टेव बना रही हैं। अब यहाँ पे हमारे पास कुछ वाइट कीज़ हैं और कुछ ब्लैक कीज़ हैं। जो ब्लैक कीज़ हैं उनको हम बोलेंगे शार्प कीज़। तो अगर हमारा ये सी है तो ये हो गया सी शार्प, उसके बाद डी, ये हो गया डी शार्प, उसके बाद है ई। अब ई के बाद कोई शार्प या कोई ब्लैक की नहीं है तो कोई बात नहीं, हम नेक्स्ट चलते हैं, that is F, और ये हो गया एफ शार्प, फिर है G, G sharp, A, A sharp और बी। तो ये होगी शार्प कीज़ और ये होगी नॉर्मल हमारी अल्फ़ाबेट वाली कीज़। अब सबसे पहले बात करते हैं major scale की। अब इसको याद करने के लिए बहुत ही एक ईजी सा फॉर्मूला है, मैं आपको वो फॉर्मूला बताऊंगा, आपको बस वो फॉर्मूला याद कर लेना है, वो रट्टा मार लेना है जैसे मर्जी करके। अगर आप इस फॉर्मूले को याद कर लेते हो that's it, और कुछ नहीं चाहिए। सबसे पहले आपको ये समझना है कि जो कीज़ के बीच में डिस्टेंस है हम उसे कैसे बोलते हैं और कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। अब हमारी पहली की है सी, तो यहाँ से जो नेक्स्ट की है उसका जो ट्रैवल है या उसका जो डिस्टेंस होगा हम उसे बोलेंगे हाफ स्टेप। तो सी से सी शार्प जाने तक का हो गया हाफ स्टेप। उसके बाद अगला हाफ स्टेप यानी कि डी, तो सी से सी शार्प हो गया हाफ स्टेप, उसके बाद सी शार्प से डी हो गया अगेन हाफ स्टेप। इसी तरीके से हाफ स्टेप, अगला हो गया डी शार्प और फिर हाफ स्टेप हो गया ई। अब दो हाफ स्टेप्स मिलके हमारे बनाते हैं एक whole step. तो अगर हम बोलें कि सी के बाद हमारा whole step क्या होगा तो वो होगा डी, यानी कि एक हाफ स्टेप और दो हाफ स्टेप, तो वन टू, यानी कि दो हाफ स्टेप्स मिलके बनेगा एक whole step. अब जो फॉर्मूला है major scale का और minor scale का वो इन्हीं स्टेप्स के ऊपर बेस्ड है। अब फॉर्मूला जो major scale का है वो है whole step whole step half step, whole step whole step whole step half step. अब इसको कीज में हम कैसे देखेंगे, सी से शुरू करेंगे जो हमारा रूट नोट है। बाय the way जो पहला नोट होता है स्केल में उसको रूट नोट कहा जाता है। तो यहाँ से शुरू करेंगे काउंट करना, whole step whole step half step, Whole step, whole step, whole step, half step. अब आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे होगे शायद कि मैंने यहाँ पे सारी वाइट कीज़ क्यों गिनी, क्योंकि मैंने जो डिस्टेंस ट्रैवल किया वो मैंने स्टेप्स से काउंट किया। अब यहाँ पे क्योंकि कोई ब्लैक की नहीं थी तो यहाँ पे सीधा ये हाफ स्टेप ही आ रहा है और हमारे फॉर्मूला में भी हाफ स्टेप है। तो हमारा फॉर्मूला क्या कह रहा है, whole step, whole step, half step. यहाँ पे हाफ स्टेप है तो ये बिल्कुल नेक्स्ट की हम उस पर आ गए। उसके बाद whole step, whole step, whole step और फिर हाफ स्टेप। तो ये हो गया हमारा major scale यानी कि सी मेजर। तो अगर मैं इसको प्ले करूँ तो ये इस तरह से होगा, वापस सी पे आके ख़त्म हुआ, यानी ये सेवन नोट्स हमारे सी major scale के थे। अब इसी तरीके से हम कोई और की लेते हैं और वहाँ से काउंट करना शुरू करेंगे जो हमारा major scale का फॉर्मूला है। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे लेते हैं सी शार्प की और यहाँ से हम बनाते हैं सी शार्प का major scale. तो यहाँ से काउंट करेंगे तो फॉर्मूला है whole step, whole step, half step, whole step, whole step, whole step, half step. तो ये हमारी होगी सी शार्प major scale. तो यानी कि whole step, whole step, half step, whole step, whole step, whole step, half step. तो ये हमारा हो गया सी शार्प major scale. इसी तरीके से कोई भी की को उठा के आप major scale बना सकते हो, फॉर्मूला वही रहेगा। अब बात करते हैं minor scale की। तो minor scale का जो फॉर्मूला है वो है whole step, half step, whole step, whole step, half step, whole step, whole step. अब हम चेक करते हैं कि सी minor scale किस तरह से है। तो यहाँ से काउंट करना शुरू करेंगे, यानी सी से जो हमारा रूट नोट है, क्योंकि हम सी minor scale बना रहे हैं तो सी से शुरू करेंगे। Whole step, half step, whole step, whole step, half step, whole step, whole step. तो ये हमारे सात सुर थे, वो थे सी minor scale के। अब फॉर एग्जांपल मैं ई minor scale बनाना चाहता हूँ तो मैं ई से काउंट करूँगा। जो हमारी ई की है वो है सी डी ई, ये वाली। अब यहाँ से अगर मैं ई माइनर बनाना चाहूँ तो वो कैसे बनेगी? Whole step, half step, whole step, whole step, half step, whole step, whole step. तो ये हमारा हो गया ई minor scale. बहुत ही सिंपल है, अगर आप इस फॉर्मूला को याद कर लेते हो, कुछ नहीं करना है, कीज़ को बस स्टेप्स में काउंट करना है, whole step और हाफ स्टेप में आपको ईजिली वो चीज़ समझ में आ जाएगी और याद हो जाएगी। अब बात करेंगे CHORDS की। तो CHORDS हमारी बनती हैं ट्रायड्स में, यानी कि तीन नोट्स के साथ। वैसे CHORDS और भी एडवांस तरीके से भी बनती हैं जिसमें कि और नोट्स आप ऐड कर सकते हो, बट हम आज की वीडियो में सिर्फ ट्रायड्स पे फोकस करेंगे because वो सबसे ईजी रहेगा समझने के लिए। और जो लोग स्टार्ट कर रहे हैं मैं उनको इंटिमिडेट नहीं करना चाहता, वो ये ना सोचे कि बहुत ही कॉम्प्लेक्स आज की थ्योरी हो रही है, सेशन हो रहा है, तो मैं सिंपल रखूँगा। अगर आप ये कॉर्ड पैटर्न ये समझ जाते हो तो आपका काम जो है चल जाएगा और आप म्यूज़िक बना पाओगे। तो बात करते हैं ट्रायड्स की। जैसे मैंने बताया थ्री नोट्स हैं और हमारे जो स्केल है उसमें है सेवन नोट्स, तो वो कौन से थ्री नोट्स होंगे जो हम प्ले करके एक अच्छी कॉर्ड बना सकते हैं। अब जो फॉर्मूला है वो मोस्टली यूज़ होता है वन, थ्री और फाइव, यानी कि फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ नोट को अगर हम एक साथ प्ले करेंगे तो हमारी कॉर्ड बन जाएगी। अब जैसे हमने देखा था सी major scale, यानी कि तो सी मेजर स्केल में पहली की हो गई ये वाली जो फर्स्ट है, उसके बाद थर्ड, तो यहाँ से वन टू थ्री, उसके बाद फोर फाइव। तो हमारी जो ट्रायड कॉर्ड बनी वो थी वन थ्री और फाइव, यानी कि ये वाली। मैंने तीनों कीज़ एक साथ प्ले की तो ये हमारी ट्रायड की कॉर्ड बन गई, यानी कि सी मेजर कॉर्ड। अब ऐसे ही आप कोई भी की उठा के उसके साथ वन थ्री फाइव का फॉर्मूला लगा के आगे उसी स्केल में कॉर्ड बना सकते हो। याद हमेशा ये रखना है कि जो सात हमारे नोट्स हैं या सात जो सुर हैं उस स्केल के अंदर, उसी के अंदर कॉर्ड बनेगी। कोई भी की उन सेवन कीज़ के बाहर नहीं जानी चाहिए। अगर कोई की उसके बाहर की होगी तो वो कॉर्ड नहीं बनेगी, वो अटपटी साउंड करेगी और वो आउट ऑफ स्केल हो जाएगा, वो सुर से बाहर हो जाएगा। तो हमें उन सात जो हमने काउंट किए थे या जो कीज़ जहाँ जहाँ भी वो सात कीज़ थी उन्हीं के अंदर वो कॉर्ड बनानी है। तो इस बात का ध्यान रखना वन थ्री फाइव। अब बात करते हैं कि किसी गाने के साथ CHORDS को कैसे डिज़ाइन किया जाता है और CHORDS कैसे बजानी चाहिए। तो मैं यहाँ पे एग्जांपल लूँगा जो मेरा गाना अभी रिसेंटली रिलीज़ हुआ है हुस्न, जो कि गाया है वरिंदर गिल ने और मैंने उसमें म्यूज़िक दिया और रैप किया था। तो उस गाने का मैं एग्जाम्पल यहाँ पे लूँगा ताकि आपको ईजिली समझ आ जाए। अब जब वो गाना वरिंदर मुझे फर्स्ट टाइम सुना रहा था तो उसके साथ साथ मैंने कीज़ प्ले करनी शुरू की और मैंने देखा कि वो जो गाना है वो कौन सी की पे या कौन से सुर पे अच्छा लग रहा है, मतलब जो उसका रूट नोट क्या है। तो बेसिकली सबसे पहले क्या करना है, गाने का रूट नोट फाइंड आउट करना है। अब कई लोग क्या करते हैं कि जब कंपोज कर रहे हैं तो गाना पहले म्यूज़िक की कॉर्ड डिसाइड कर लेते हैं, उसके ऊपर गाना कंपोज होता है, या अगर आपका गाना पहले से कंपोज्ड है ऑलरेडी, जो लिरिसिस्ट है या जिसने लिखा है उसने कंपोज कर लिया है, तो फिर तो आपको सिंपल जो है कीज़ पे आना है और उसका रूट नोट जो है आइडेंटिफाई करना है, जो उसकी कॉम्पोजिशन है उसके हिसाब से। तो किसी भी गाने का रूट नोट फाइंड आउट करने के लिए जहाँ से वो लाइन शुरू हो रही है उसका पहला नोट और उसका जहाँ पे वो लाइन एंड हो रही है वो वाला नोट, वो हमेशा सेम होगा और वो होगा हमारा रूट नोट। तो जब वो लाइन उसने मुझे सुनाई तो वो थी हम्म, यानी कि हम्म, अब ये वाली की पे वो गाना था। तो जब मैंने ये की प्ले की तो वो जो सुर था वो यहाँ पे मैच हो गया। हम्म, जिथे गल हुस्ना दी चले सोहणिए नी उथे हुस्न करावे तेरा अतनी। अगर आप देखो जो गाना एंड हुआ, जो लाइन एंड हुई मेरी, हुस्न करावे तेरा अतनी, तो जो नी एंड हुआ वो इस साउंड पे एंड हुआ, यानी कि जो हमारा रूट नोट है वो है सी शार्प इस गाने के लिए। तो मुझे पता चल गया मेरे गाने का रूट नोट है सी शार्प और मैंने ये गाना बनाया सी शार्प माइनर में। तो फॉर्मूला वही था जो मैंने माइनर स्केल का आपको फॉर्मूला बताया, उससे मैंने पता कर लिया जो मेरा स्केल है वो क्या है, और उसके बाद मैंने जो है CHORDS उस पर प्ले की। अब CHORDS किस तरह से प्ले की, अगेन वन थ्री फाइव, तो ये वाली की, ये वाली और ये वाली, यानी वन थ्री फाइव। तो ये जो कीज़ हैं सेवन कीज़ में से मैंने वन थ्री फाइव को उठाया, कुछ नहीं किया, उनको एक साथ प्ले किया, वो मेरी ट्रायड कॉर्ड बन गई। जिथे गल हुस्ना दी चले सोहणिए नी उथे हुस्न करावे तेरा अतनी। अब गाने के साथ मैंने CHORDS प्ले की तो फर्स्ट जो मेरी कॉर्ड थी वो थी ये वाली, और सेकंड कॉर्ड जो मैंने लगाई उसमें वो थी ये वाली।
अब ये मुझे कैसे पता चला? तो मैंने CHORDS साथ साथ प्ले की और मैंने देखा जो गाने का सुर है वो जो सेकंड लाइन आ रही है वहाँ पे डाउन जा रहा है। तो मैंने अलग अलग CHORDS ट्राई की तो मुझे ये CHORD जो है मुझे अच्छी लगी। अब यहाँ पे अगर आप देखो वन थ्री फाइव वाली जो मेरी फर्स्ट CHORD है उसमें जी शार्प आ रहा है, तो यहाँ पे जो जी शार्प है मैंने उसी से अपनी जो सेकंड CHORD भी वहीं से डिज़ाइन की, वही की यहाँ पे है। तो जी शार्प से मैंने बनाई अपनी CHORD वन थ्री फाइव के फॉर्मूला से, तो वन थ्री और फाइव, तो ये CHORD बन गई मेरी सेकंड CHORD। अब जब ये गाने के साथ प्ले हो रही है तो वो इस तरह से है। जिथे गल हुस्ना दी चले सोहणिए नी उत्थे हुस्न करावे तेरा हत्थ नी। तो इस तरह से आप CHORDS को आइडेंटिफाई कर सकते हो और गाने में प्ले कर सकते हो। थोड़ा और एक्सपेरिमेंट करना चाहते हो तो एक नोट और ऐड कर सकते हो, या फिर जो वन थ्री फाइव का फॉर्मूला है उसको थोड़ा सा चेंज करके वन थ्री सिक्स भी कर सकते हो, यानी कि फिफ्थ की की बजाय आप सिक्स्थ की भी उसमें डाल सकते हो, तो वो थोड़ी डिफरेंट साउंड करेगी। बट हमेशा वही बात है, याद इसी बात को रखना है कि जो भी आप CHORD प्ले कर रहे हो, जो भी आप कीज़ प्ले कर रहे हो उस CHORD में, वो उन सात कीज़ के अंदर ही होनी चाहिए, उसके बाहर नहीं। आई होप मैंने आपको ज़्यादा कंफ्यूज नहीं किया होगा। अगर आपको मुश्किल आ रही है समझने में तो आप पॉज कर सकते हो वीडियो, दोबारा से देखो, I am sure आप समझ जाओगे। थोड़ा सा इस चीज़ को याद करने की ज़रूरत है जो मैंने फॉर्मूला आपको बताया। अगर आप उस फॉर्मूला को याद कर लेते हो और ये SCALES को समझ लेते हो, और जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे, जितना ज़्यादा आप पियानो प्ले करोगे, आप उतना जल्दी सीखोगे और उतना जल्दी आपकी मेमोरी में वो फीड हो जाएगा। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ईयर ट्रेनिंग। अपने कान को ट्रेन करो म्यूज़िक को पहचानने में, नोट्स को पहचानने में। अब अगर आप प्रैक्टिस करोगे, ज़्यादा से ज़्यादा कीबोर्ड प्ले करोगे, तो आपके कान जो हैं वो नोट्स को सुन सुन के ट्रेन हो जाएंगे, वो फटाफट से आइडेंटिफाई कर लेंगे कि आपने कौन सी की दबाई और वो कहाँ पे होगी। तो ये ईयर ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है। कोई भी आप गाना सुनोगे तो आप फटाक से उसको बजा लोगे कीबोर्ड पे, और वो एबिलिटी तभी आएगी जब आपका कान ट्रेंड होगा। और वो कान ट्रेन कैसे होगा? जितना ज़्यादा वो म्यूज़िक सुनेगा। अपने कान को ट्रेन करो और किक एस म्यूज़िक बनाओ। ऑलराइट गाइज, आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा और आपको कुछ हेल्प मिला इससे। SCALES के बारे में पता चला, CHORDS के बारे में पता चला, काफ़ी कुछ हमने आज ज्ञान लिया और मैंने आपको दिया और आपको उम्मीद है वो आपके लिए काम किया और आप गाने बनाओगे अच्छे अच्छे और मुझे फीडबैक ज़रूर देना। कमेंट्स में ज़रूर बताओ किस तरह का लगा आज का वीडियो और आगे आप क्या देखना चाहते हो वो भी मुझे बताओ। ऑब्वियसली जैसे आपने मुझे ये वीडियो के बारे में सजेशन दिया था, मैंने ये वीडियो बनाई, इसी तरह से आप मुझे और भी सजेशंस भेजो। मेरा Instagram है 5iveSkilla, मुझे फॉलो करो, मुझे DM करो। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो LIKE button ज़रूर दबाना और चैनल को SUBSCRIBE कर लो, बिकॉज आने वाले टाइम में इस तरह की और अच्छी अच्छी वीडियोज़ और अच्छा अच्छा म्यूज़िक और अच्छी अच्छी वीडियोज़, ये तो मैं बोल चुका हूँ, और अच्छी अच्छी म्यूज़िक वीडियोज़ मैं आपके लिए लेके आऊँगा और आपको सिखाऊंगा कुछ और टिप्स एंड ट्रिक्स। देखते रहो। Thank you so much for watching. I will see you in the next one.